गुड मॉर्निंग गाइस तो आज सुबह सुबह का टाइम है, छुट्टी का दिन है और मैडम का क्या खाने का मन कर रहा है?
चाय बिस्किट।
चाय बिस्किट। और मैं कह रही हूँ, मैंने सारी तैयारी कर ली है, आलू उबाल लिए तो मैंने कहा पराठे बना दूँ बना दूँगी, कह रही नहीं। वो लिबा खा रही थी ना बिस्किट?
मुझे अच्छी लग रही थी मेरे मेरे पेट में गुड़गुड़ हो रही थी इसलिए मैंने मम्मा से चाय मंगवा ली।
गुड गुड। हाँ और वैसे भी हाँ हाँ बिस्किट तो आप और मंगवा लेंगे, वो मुझे पता है।
अभी और बिस्किट मंगवाऊँगी तो
और वैसे भी ये कोई पूरा नाश्ता तो नहीं है, छुट्टी वाले दिन कितनी बार नाश्ते होते हैं? ये तो पहला नाश्ता है, अभी दूसरा नाश्ता होगा, फिर तीसरा भी हो सकता है। <laughs> इनका खाना पीना चलता रहता है। तो ये है बच्चों का अपडेट, अब मैं दिखाती हूँ बाहर के नज़ारे। तो आज का जो मौसम है बहुत ही बहुत ही मतलब कुछ लोग इसे ख़राब कहते हैं, लेकिन मुझे ये बहुत प्यारा लगता है, सुहाना। और वो पेड़ जो मैं आपको हमेशा बताती हूँ, मैं हमेशा देखती हूँ, मतलब थोड़ा सा ही दिखता है, लेकिन उसकी जो लहलहाती वो होती है ना पत्तियाँ, उससे मुझे बहुत एनर्जी मिलती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अभी बज रहे हैं नौ, मतलब आज मैं थोड़ी जल्दी उठ गई थी, छुट्टी वाले दिन साढ़े आठ बजे मैं उठ गई थी। मैंने काफ़ी काम अपने आलू वालू उबाल लिए हैं, है ना। और पंछियों को खाना तो खैर आयरा ने दे दिया था, ये देखो कैसे दिया, यहीं रख दिया, उसका हाथ जहाँ तक पहुँचा वहीं किया। चलो खैर कोई बात नहीं। और ये भी पंछियों ने गंदा कर दिया, इसे मैं साफ़ करूँगी। चलो, और इतनी ठंडी ठंडी हवा लग रही है। और मैंने पहना है, पता है क्या मैंने पहना है आज ये कॉटन का सूट। और मैं, मेरी वो ये है मजबूरी कि मैं कोई मतलब स्टोल वगैरह निकाल भी नहीं सकती अपने अंदर अलमारी में से, पता है क्यों? क्योंकि मैडम सो रही हैं, छोटी मैडम, अगर मैं अलमारी में से आवाज़ होती है ना खटर पटर की, अगर वो हो गई तो फिर तो सबका नाश्ता पानी रह गया। तो इतना अच्छा मौसम देख के मन कर रहा है कुछ अच्छा फ्राइड वगैरह खाने का, तो सोच रही हूँ पराठे ना बना के कचौड़ी बना लूँ। अभी ज़्यादा ज़ोर से बोल नहीं रही क्योंकि मूड के ऊपर डिपेंड करता है, और मैडम के ऊपर उड़ गई तो फिर नहीं बना पाऊँगी ना। तो जो भी बनाऊँगी आप लोगों को दिखाऊँगी। तो बस मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो जी चलिए स्टार्ट करते हैं कि कचौड़ी बनाते कैसे हैं। वैसे मैंने आप लोगों को वर्बली तो कई बार बताया भी है और थोड़ा बहुत मतलब दिखाया भी है, लेकिन आज मैं आपको शुरू से एंड तक बताऊंगी कि मैं कचौड़ियाँ कैसे बनाती हूँ। और मैं हमेशा यही कहती हूँ कम मसालों में और बहुत ही लाजवाब कचौड़ी बन के होगी रेडी। तो उसके लिए चटनी, जैसे कि मैं आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ कि जो चटनी मैं आलू के पराठों में यूज़ करती हूँ वही चटनी लेती हूँ। बस इसमें थोड़ा सा डिफरेंट ये होता है कि आलू के पराठों में मिर्ची थोड़ी कम जाती है, लेकिन कचौड़ी में मिर्ची और नमक थोड़ा सा एक्स्ट्रा जाता है। वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कचौड़ी जो होती है ना वो थोड़ी सी चटपटी और स्पाइसी अच्छी लगती है। अगर आप लोग मेरी इस बात से सहमत हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी आपकी मर्ज़ी है, अगर आप इतनी स्पाइसी और ना मतलब चटपटी ना खाना चाहें तो आप कम भी रख सकते हैं। आ, मैं तो ऐसे ही करती हूँ। तो बस यहाँ पर मैंने दो तीन लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और लाल मिर्च ले ली है, साबुत नमक ले लिया है। साबुत नमक के लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि जो काम साबुत नमक करता है वो पिसा हुआ नमक नहीं करता मतलब वो स्वाद में बहुत डिफरेंट आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ज़ीरा ले लिया, ये मैं चम्मच के साथ इसलिए रख रही हूँ क्योंकि मेरा नमक गंदा है और मुझे इसे धोना है। तो वो जीरा सारा पानी में बह जाएगा ना इसीलिए। तो यहाँ पर मैंने नमक भी धो लिया था, मिर्च भी धो ली थी मतलब लहसुन भी धो लिया था, सारी चीज़ें धो ली थी। उसके बाद मैंने ये ज़ीरा ऐड ऑन किया है और बस फिर क्या है, सिलबट्टे पे पीस लिया। इसे आप मिक्सी में भी कर सकते हो, लेकिन फिर वही बात है कि स्वाद बदल जाता है। थोड़ी सी मेहनत करोगे तो हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने पीस लिया और मैं एक हाथ से पीस रही थी और एक हाथ से वीडियो शूट भी करना था तो मैंने कैमरा रख के पहले पीस लिया है और फिर मैंने अब आपको निकालते हुए दिखा दिया। अब मैं ये थोड़ा सा टिप बता रही हूँ कि जैसे सिलबट्टे पे ये रह जाता है और इसे हम पानी से नहीं निकाल सकते, जैसे कि हम और चटनियाँ वगैरह निकाल लेते हैं क्योंकि आलू के भुर्ते में फिर पानी पानी हो जाएगा ना तो बस आलू घिस देने का सिल के ऊपर। <laughs> तो यहाँ पर मेरे आलू भी उबले हुए तैयार है तो अब मैं इन्हें फोड़ लेती हूँ। एक और टिप यहाँ पर दे देती हूँ कि आलू के पराठों में तो जैसे थोड़ा मोटा आलू आना ही चाहिए, वो अच्छा लगता है जैसे बीच बीच में। लेकिन आलू की कचौड़ी में ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर कचौड़ी फटने लगती है। तो अगर आपकी कचौड़ियाँ फटती हैं और आप कहते हो कि हमारी कचौड़ियाँ हमेशा फट जाती हैं तो उसका रीज़न ये भी है। तो आप जितना बारीक आलू कर सकते हैं वो कर लीजिए कचौड़ी में और हाथ से नहीं होता तो फिर आप कद्दूकस से मतलब उबला हुआ आलू वो कर लीजिए, मैश कर लीजिए और नहीं तो हाथ से भी कर लीजिए और नहीं तो आलू मैश करने वाला जो आता है उससे भी कर सकते हैं। अच्छा मैं हाथों से सिर्फ़ इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मोटा आलू आएगा ना तो मैं उसी वक्त उसको पिचका दूँगी। <laughs> तो यहाँ पर मैंने खूब सारा हरा धनिया और ये हरी मिर्ची ले ली है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मुझे स्पाइसी बनानी है तो मैं बस स्पाइस इसमें ऐड ऑन कर रही हूँ। अब आप सोचेंगे कि आपके बच्चे खाने वाले हैं तो जी हाँ मेरे बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। लेकिन उसके लिए मैं थोड़ा सा मतलब जब आलू लेती हूँ ना तो अभी आप देखना <laughs> कचौड़ी बनाते में देख लूँगी कि उसमें हरी मिर्च कहीं है तो नहीं। और लिबा के लिए तो मैं थोड़ा भुर्ता ही उसमें कम भरूँगी, ठीक है? आयरा तो मतलब अच्छे फीलिंग की खा लेगी, लेकिन लिबा के लिए चटपटा है ना तो भुर्ता थोड़ा कम भर देंगे। और यहाँ पर मैं भुर्ता बनाने के साथ साथ एक कमेंट भी मतलब एक नहीं, दो चार कमेंट ले लेती हूँ। पहले तो पॉजिटिव कमेंट ले लेती हूँ क्योंकि मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि अभी आप नेगेटिव कमेंट्स के बारे में ही बात करती हैं, पॉजिटिव कमेंट्स के बारे में बात नहीं करती हैं, तो मैं पॉजिटिव ले लेती हूँ। किसी ने मुझे इतना प्यारा कमेंट किया कि आपकी जो आप जब प्रेगनेंसी में कश्मीर गई थी ना तो वहाँ से आ, मतलब आप कश्मीर का सेब ले आई, कहने का मतलब ये है कि आपकी सोनू एप्पल की तरह लगती है और वो इतनी प्यारी है, आ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये बात आप बिल्कुल ठीक कहते हो क्योंकि काफ़ी लोग मुझे ये कमेंट करते हैं, मतलब कहते हैं कि सोनू बिल्कुल सेब की तरह लगती है और ये आप कश्मीर से ही ले आए। तो हो सकता है मतलब सोनू पे असर पड़ गया। हालांकि जब हम कश्मीर गए थे तो सेबों का मौसम तो था नहीं, तो अल्लाह पाक ने मुझे वैसे ही सेब दे दिया। <laughs> और इसके अलावा मुझसे किसी ने पूछा था कि आप अभी ये बताएं कि आलू का पराठा ज़्यादा टेस्टी होता है या गोभी का पराठा, तो डियर ये तो मैं कैसे बता सकती हूँ, दोनों ही अपनी अपनी जगह अच्छे होते हैं। लेकिन वो ये कहती थी कि मैंने आलू का तो खाया, आलू का बहुत टेस्टी होता है, लेकिन मैंने कभी गोभी का नहीं खाया। तो मैं आपको फिर यही सजेस्ट करूँगी कि गोभी का नहीं खाया तो आप एक बार ट्राई कीजिए, ठीक है। आलू का तो खा रखा है ना, एक बार गोभी को भी मतलब ट्राई करना तो बनता है ना। और यहाँ पर बच्चे पीछे से इतना बैकग्राउंड नॉइज़ देते हैं ना कि मतलब मैं चाहते हुए भी नहीं कर पाती। कभी सोना हो जाती हैं, कभी मोना हो जाती हैं, <laughs> कोई कुछ ना कुछ मतलब बोलने लग जाता है। और मुझे काफ़ी लोग कमेंट करके कहते हैं कि आपने अभी तक नाम नहीं रखा और कुछ तो ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि आपने नाम रख दिया है। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि मैं जब भी नाम इसका रखूँगी, जो भी नाम इसका फ़ाइनल होगा वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर किया जाएगा। लेकिन अभी बस यही चल रहा है कि कभी पापा को पसंद नहीं आता, कभी मम्मी को पसंद नहीं आता, कभी अन्नू मैनाज को पसंद नहीं आता। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ ढूंढ ढूंढ के। और ख़ैर उसके साथ साथ कचौड़ी भी बन रही है और कचौड़ी मैं किस तरह से बना रही हूँ ये आप ज़रूर देखते जाना। और इसके बाद मैं मतलब थोड़े से नेगेटिव कमेंट भी ले लेती हूँ। मुझे किसी ने कमेंट किया था, कल मैंने वीडियो डाला था कि बिट्टो आ गई हैं। तो कमेंट मुझे ये आया था कि वैसे तो आप इतना वो करती रहती हैं और बिट्टो को आपने यही नाश्ता कराया, अभी आपके कोई मायके वाला आया होता तो आप दस्तरखान भर देती हैं और अब आप बिट्टो को ऐसे करा रही हैं, आप ऐसे नहीं करती मतलब कुछ ऐसे करके। तो मैं आपको बता दूँ कि डियर कहने वाले तो तब भी मुझे नहीं छोड़ते। जब मेरी बहन आई थी और मैंने उसे दाल चावल बना के खिला दिए थे तो लोगों ने तो तब भी मुझे बड़ा ट्रोल किया था कि आ, मतलब और जब मैं उसे लेके मायके गई थी, जब हम कश्मीर ही जा रहे थे तो मेरी मम्मी ने कबाब बिरयानी वगैरह रखे थे तो मायके में तो खूब बिरयानियाँ खा रही है और अपनी बहन को दाल चावल खिला दिए थे। तो ये तो लोगों को हम कभी शांत कर ही नहीं सकते। लोगों का तो काम ही होता है कुछ लोगों का, सबका नहीं, कि अच्छाई में से भी कमी निकालने का। तो मैं अब उनको क्या ही कहूँ। उन लोगों को बस मैं ये तो ज़रूर कहूँगी कि प्लीज़ आप मुझे ना बताया करें कि Rishtey kese nibhate हैं। तो क्योंकि मैं जो हूँ ना, मैं रिश्ते ऑलरेडी नौ सालों से निभा रही हूँ और निभा निभा के ही माशाअल्लाह से आप इस कगार पे हैं कि मेरी सास आप देखते हैं कि मेरे साथ किस तरह से रहती हैं, मेरी नंद किस तरह से रहती है। तो ये ऐसे ही नहीं है कि ये रातों रात हो गया है कि मैं ब्याह कर आई और मुझे सब कुछ ऐसे ही मिला है, ऐसा नहीं होता। मैं कई बार अपने वीडियोस में आप लोगों के साथ कह चुकी हूँ, सब्र, शुक्र और हर चीज़ से अल्लाह ने मुझे भी ज़बान दी है, मैं भी चलाना जानती हूँ, मैं भी चीज़ों के जवाब देना और हर चीज़ करना जानती हूँ, लेकिन मैं वो नहीं करती। बड़े तो दूर की बात है, मैं बच्चों से भी अगर कोई किसी की बात मुझे बुरी लग जाती है ना, मैं उसको भी पलट के जवाब नहीं देती। तो ये मेरे ही अखलाक है। और रही खाने पीने करने की बात, तो आप मेरे पहले के व्लॉग्स उठा के देख सकते हैं कि मैं क्या करती हूँ और क्या नहीं। और ये मैं आपको बता दूँ, ये जो मैं अभी कचौड़ी भी बना रही हूँ ना, ये वीडियो पहले का ही है। जैसे कि हम लोग पहले बना लेते हैं ना, तभी तो एडिटिंग कर करके आपको देते हैं। तो मैंने ये आपको दिखाया कि बिट्टू आ गई, उसके नेक्स्ट डे ही मैंने ये कचौड़ियाँ बनाई थी और मैंने बिट्टू को नाश्ता भिजवाया है। तो ये मैं अभी आगे पैक भी करूँगी, तो वो आप आके देख लेना। तो मेरे को ये देखो, मैं आगे पैक ही कर रही हूँ, बिट्टू और मम्मी के लिए मैं नाश्ता भिजवा रही हूँ और आयरा और लिबा भी घर पे जा रहे हैं। तो मैं वही कह रही हूँ ना कि आप प्लीज़ मुझे ना बताया करें, ये मैंने बच्चों के लिए अलग बनाई है, लिबा और आहिल के लिए, कि क्या करना है कैसे करना है। मैं अपने रिश्ते बखूबी निभाना जानती हूँ।
बाय।
बाय।
अल्लाह हाफिज।
अल्लाह हाफिज़। परेशान मत करना।
थोड़ा नीचे उतर पता नहीं क्या क्या करती रहती है।
परेशान नहीं करना किसी को भी। ठीक है?
मुझे क्या?
और लिबा आपका भी इसी में फूफी को बता देना ये जो अलग से पिन्नी है ना, इसमें लिबा का है, क्योंकि लिबा मिर्ची की नहीं खाती ना। तो मेरा नाश्ता यहाँ पर हो गया है रेडी। गर्मा गर्म कचौड़ी विद चाय। बीच में मैडम उठी थी जब मैं कचौड़ी बना रही थी तो मैंने कहा हाँ आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ। ऐसे पाँच दस मिनट निकल गए और फिर वो दोबारा सो गए। मैंने कहा, ये अच्छा है। टाइम बज गए हैं बारह और बारह बजे तक बन पाया मेरा नाश्ता। बच्चों ने किया नहीं था तो मैंने उनका भी इकट्ठा भिजवा दिया है। अब सब लोग वहीं मिल बांट के कर लेंगे। तो बस अब हम भी खा लेते हैं और आप लोग भी आ जाइए, बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए। यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ कि कचौरी के अंदर स्टफिंग कितनी है। कभी आप सोचो कि पतली बना ली है और आलू होगा नहीं, ये देखो। भरपूर आलू आपको इसके अंदर नज़र आएगा। ये देखो, आलू ही आलू है। और ये देखो इसकी मोटाई आप देख सकते हैं। और ये जो भी मोटाई है आटे की नहीं है, ये आलू की है। ठीक है?